नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Gharelu upchar में। आज हम बात करने वाले हैं आंवला के गुण और उनके स्वास्थ्य संबंधी लाभकारी फ़ायदा के बारे में दोस्तों। तो आंवला एक बहुत ही गुणकारी फल है दोस्तों। ठंडे और सर्दियों में इनका खाने के बहुत ही लाभकारी फायदे हैं। तो आंवला में विटामिन सी की भरपूर मात्रा होती है, जिससे हमारे शरीर में इम्यूनिटी की कमी नहीं होती और हमारा शरीर स्वस्थ और निरोग रहता है और शरीर कार्य क्षमता बहुत बढ़ जाती है। आँखों के लिए वरदान है, शरीर त्वचा के लिए ये रामबाण है और इससे बहुत सारी लाभ हैं। त्वचा की सारी समस्याओं का निदान है आंवला का रस। और आँखों के लिए तो ये वरदान है, आँख में किसी प्रकार की समस्या को ये निदान करता है। डायबिटीज़ के रोगी भी इनको खाने से बहुत लाभ होता है। डायबिटीज़ के रोगियों को शुगर लेवल बहुत ही कंट्रोल में रखता है। आँखों के लिए आँखों का धुंधलापन, आँखों की कमजोरी, इन सारी समस्याओं में ये काफ़ी कारगर साबित होते हैं और काफ़ी हद तक ये ठीक होते हैं। हमारे शरीर की इम्यूनिटी को भी ये काफ़ी हद तक बढ़ाता है और हेमोग्लोबिन को हमारे शरीर में बहुत ही ठीक रखता है और स्वस्थ हमारे याददाश्त को ये बहुत ही हद तक बढ़ाता है। अगर सुबह गाय के दूध के साथ इनके आंवले का मुरब्बा को खा लिया जाए तो हमारे याददाश्त की समस्या से निजात पा सकते हैं और ये काफ़ी लाभदायक होते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये थे कुछ आंवले के गुण और उन होने वाले फ़ायदे के बारे में जानकारी। तो आपको हमारी जानकारी कैसी लगी? हमारे Gharelu upchar चैनल में लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स ज़रूर करें। दोस्तों ऐसे ही अच्छे वीडियो और भी लाते रहेंगे महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ। तब तक के लिए दोस्तों चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें। धन्यवाद दोस्तों, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।